क्या होता है होर्स पावर, आखिर कितनी होती है घोड़े की ताकत, जो की जाती है उससे तुलना, कुछ चीजें होती हैं, जो हम यूँ ही सुनते रहते हैं, और उसके पीछे की वजह जानने की कभी कोशिश नहीं करते, ऐसी ही एक शब्द है होर्स पावर. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका, मेरे चैनल, डिस्कवरिंग विद, अरुन मैं दोस्तों, गाड़ियों के इंजन को मापने की इकाई होर्स पावर है, लेकिन भला इसके लिए घोड़े की ताकत का ही इस्तिमाल क्यों किया जाता है, वैसे तो कई जानवर हैं, जो घो इंजन की ताकत से होती है, आखिर एक घोड़े के अंदर कितना होर्स पावर होता है, और शक्ती की इस इकाई पर वो किस स्केल पर खड़ा होता है, चलिए जानते हैं इन दिल्चस्प सवालों के जवाब, क्यों इस्तिमाल होता है होर्स पावर? भाप के इंजन का आविश पर शक्ती से की थी, उनके नए डिजाइन का स्टीम इंजन कम इंधन का इस्तिमाल करता था, लेकिन लोग पारमपरिक घोड़ा घाड़ी से आगे बढ़ने को तयार ही नहीं थे, ऐसे में उन्होंने होर्स पावर का मानक तै किया, क्या होता है होर्स पावर? इसके लिए उ उन्होंने कैलकुलेशन से तै कि वन होर्स पावर, फाइव संफिट सार पाउंड वजन, एक फीट एक सेकंड में उठाये जाने की क्षमता है, सीधी भाशा में एक मिनट में एक फीट तक 33,000 पाउंड को उठाने की क्षमता खेलाई एक होर्स पावर, जो 746 वाट के की अवधी के लिए बनाये रख सकता है, यह आंकलन कहता है कि एंग घोड़े के अंदर 14.9 होर्स पावर की शक्ती होती है, गाड़ियों में होर्स पावर का मतलब है कि इंजन कितनी शक्ती पैदा कर रहा है, छोटी कारें 120 होर्स पावर तक शक्ती पैदा करती है, जबकि ब को सब्सक्राइब कर ले ताकि मैं आपको दोबारा मिल सकूँ धन्यवाद